Hello friends, this is deepak. आज के इस पार्ट में हम लोग करने वाले हैं Spring Boot Starters. देखो, Spring Boot Starters बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि जब भी हम लोग न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं Spring Boot का, तो वहां पर हम लोगों को कुछ स्टार्टर्स पहले से ही चूज करने होते हैं ताकि हमारा सेटअप, प्रोजेक्ट का सेटअप और उसकी कॉन्फ़िगरेशन Spring Boot Starters की हेल्प से ही ऑटोमेटिकली सेट हो जाए। ओके, तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि Spring Boot Starters क्या होते हैं, देन उनका यूज क्या होता है, एंड एट लास्ट मैं बताऊंगा कौन-कौन से Spring Boot Starters हैं जो आप लोगों को फ्रेशर लेवल पर पता होने चाहिए। ओके, तो देखो, तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि Spring Boot Starters होते क्या हैं। ओके, तो यहां देखो, Spring Boot Starters are the dependency descriptors. ये टर्म इंपॉर्टेंट है जो आप लोगों को ध्यान रखना है कि Spring Boot Starters को हम लोग Dependency डिस्क्रिप्टर्स भी बोलते हैं। ओके, बट Dependency डिस्क्रिप्टर का मतलब क्या है? हाँ जी, Dependency डिस्क्रिप्टर, देखो सिंपल मीनिंग है, Dependency मींस एक्सटर्नल लाइब्रेरीज या फिर जार फाइल्स। हम लोग जार फाइल्स को ही Dependency बोल रहे हैं। ओके, देन सेकंड है डिस्क्रिप्टर, दैट मींस के इन्हीं जार फाइल्स को डिस्क्राइब कर रहे हैं। तो configuration specifying jars and their versions, that means के जो जार फाइल्स ऐड हो रही हैं उनके थ्रू कौन-कौन सी कॉन्फ़िगरेशंस ऐड होंगी एंड उनके वर्जन्स क्या है, वर्जन कंपेटेबिलिटी, ये सारी की सारी डिस्क्रिप्शन जो है वो कौन संभालता है? हाँ जी, that is Spring Boot Starters. Clear है चीज? तो Spring Boot Starters जस्ट एक Dependency डिस्क्रिप्टर होता है जो ये बताता है कि कौन-कौन सी जार फाइल्स ऐड होंगी, उनके वर्जन्स क्या रहेंगे, कौन-कौन सी कॉन्फ़िगरेशंस ऐड होंगी, कौन-कौन सी configuration Spring Boot automatically provide करेगा according to Spring Boot Starters. तो ये सारी चीजें यही बताता है, यही एक्सप्लेन करता है, that is Spring Boot Starters. Okay, ठीक है। देन सेकंड पॉइंट क्या है कि Spring Boot Starters combine all the necessary libraries और jar files for a particular feature और technology into a single dependency. अब इसका मीनिंग क्या है ये चीज समझो। देखो, मैं मेरे प्रोजेक्ट के अंदर एक फीचर ऐड करना चाहता हूं, दैट इज वेब फीचर। मतलब मैं एक Spring Boot web application create करना चाहता हूं। हाँ जी, मैं क्रिएट करना चाहता हूं that is web application. Okay, ठीक है। अब देखो, जैसे ही मुझे वेब एप्लीकेशन बनानी है, मुझे नंबर ऑफ जार फाइल्स चाहिए होंगी। कौन कौन सी जार फाइल चाहिए होगी? जैसे एक मुझे चाहिए होगी that is web dot jar. Okay, एक मुझे चाहिए होगी that is web MVC, web MVC dot jar. Then एक मुझे चाहिए होगी Dependency जैसे वैलिडेशन वाली, ओके, तो वैलिडेशन डॉट जार। देन एक और जो जार फाइल यहां पर मुझे नीडेड रहेगी, हाँ जी, that is Tomcat dot jar, ये भी तो इंपॉर्टेंट जार फाइल है, ओके। देन एक और जार फाइल मुझे चाहिए होगी that is लॉगिंग जार। तो देखा जाए तो इस टाइप से हमारे पास N number of jar files है जो हम लोगों को चाहिए होंगी। कुछ तो हम लोगों को बेसिक जार फाइल्स भी चाहिए होंगी जैसे AOP, Spring Core, Spring Context, Spring Expression. तो ध्यान रखना, हम लोग कभी भी अगर फीचर यूज करना चाहते हैं वेब ऐप, तो मैं सिर्फ एक ही Dependency प्रोवाइड करूंगा। दैट मींस कि मैं सिर्फ एक ही Spring Boot Starter प्रोवाइड करूंगा, सिर्फ एक ही Spring Boot Starter प्रोवाइड करूंगा, और वो क्या काम करेगा, वो ये सारी की सारी जार फाइल्स हमारे प्रोजेक्ट के अंदर ऐड कर देगा। ओके, तो यही मीनिंग है कि Spring Boot Starters combine all the necessary libraries for a particular feature और technology into a single dependency. कौन सी Dependency? हाँ जी, that is Spring Boot Starter web. हाँ जी, वो इस Dependency के अंदर वो ये सारी की सारी जार फाइल्स को कंबाइन कर देता है। दैट मींस कि सिर्फ एक Spring Boot Starter आप यूज करो और सारी की सारी जार फाइल्स वो ऑटोमेटिकली ऐड कर देगा। तो हमारे लिए इजी है क्योंकि हम लोगों को इतना सारा काम मैनुअली करने की नीड नहीं है। Spring Boot वो चीज खुद से ही बैकएंड पर संभाल लेगा। क्लियर है चीज सबको? तो ये होता है हमारे पास that is Spring Boot Starter, जो कि होता है Dependency डिस्क्रिप्टर, जो ये बताता है कि एक पर्टिकुलर फीचर के लिए हम लोगों को कौन-कौन सी जार फाइल्स, हम लोगों को नहीं Spring Boot को, तो कौन-कौन सी jar file Spring Boot add करेगा हमारे प्रोजेक्ट के अंदर, वो सब कुछ बताता है Spring Boot Starter. और इसी वजह से हम लोग Spring Boot Starter को बोलते हैं that is dependency descriptors. Okay, तो ये तो था हमारे पास that is Spring Boot Starters क्या होते हैं। ओके, देन इसको हम लोग एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। वही वाला एग्जांपल आ गया है, हाँ जी, that is Spring Boot Starter web. हाँ जी, that is Spring Boot Starter web. तो मैंने क्या काम कर दिया है, यहां पर एक Spring Boot Starter प्रोवाइड कर दिया, जो क्या काम करेगा, Spring Boot Starter web, जो मींस वेब फीचर से रिलेटेड जितनी भी जार फाइल्स होंगी वो हमारी एप्लीकेशन के अंदर, हमारे प्रोजेक्ट के अंदर वो ऑटोमेटिकली ऐड कर देगा। ओके, ठीक है। अब इसका सिंटेक्स क्या होता है? हाँ जी, ये हमारे पास इसका सिंटेक्स हो गया कि हम लोग डिपेंडेंसीज प्रोवाइड कैसे करते हैं। तो हमारे पास एक मेन टैग आ जाता है दैट इज डिपेंडेंसीज, देन उसके अंदर हम लोग Dependency प्रोवाइड करते हैं और Dependency के अंदर हमारे पास आ जाता है that is group ID and artifact ID. Artifact ID के अंदर ही प्रॉपर हम लोग हमारा Spring Boot Starter प्रोवाइड करते हैं। ओके, देन इसके बाद वर्जन, ये वर्जन आपके ऊपर है अगर आप प्रोवाइड करना चाहते हो। अगर आप लोग पेरेंट पॉम प्रोवाइड कर देते हो तो आप लोगों को इसकी भी नीड नहीं है।
क्योंकि कौन सा वर्जन उसको ऐड करवाना है वो भी Spring Boot ऑटोमेटिकली खुद से ही प्रोवाइड कर देगा। क्लियर है चीज? तो ये हमारे पास सिंटेक्स है कि हम लोग Spring Boot Starters किस टाइप से प्रोवाइड करते हैं। ओके, ठीक है। अगर और भी कोई जार फाइल्स हैं और भी डिपेंडेंसीज हैं, अगर आपके पास कोई दूसरी डिपेंडेंसीज हैं तो आप लोग यहां पर प्रोवाइड कर सकते हो। सेम Dependency टैग लगाकर आप लोग और भी Dependency प्रोवाइड कर सकते हो। ओके, ठीक है। देन नेक्स्ट पॉइंट, हाँ जी, that is Spring Boot Starter follows the naming pattern that is Spring Boot Starter और फिर स्टार। हाँ जी, ध्यान रखना है ये चीज। Spring Boot Starter जो है वो ये वाला नेमिंग कन्वेंशन फॉलो करता है। दैट मींस के सबसे पहले मिलेगा Spring Boot Starter और फिर उसके बाद हम लोग हमारे फीचर वाला पार्ट ऐड कर देंगे। जैसे वेब के लिए हमारे पास आ जाएगा वेब, अगर हम लोग जेपीए यूज कर रहे हैं या डेटा जेपीए के लिए डेटा जेपीए, एओपी के लिए Spring Boot Starter एओपी। तो इस टाइप से जो भी Spring Boot Starter हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं, स्टार्टिंग का नेम हमारे पास यही रहेगा, that is Spring Boot Starter, सिर्फ लास्ट में हम लोग उसको चेंज कर देंगे। ओके, तो इसके एग्जांपल्स मैं अभी आप लोगों को दिखाने वाला हूं, बट एक काम करते हैं, पहले हम लोग ये चीज प्रैक्टिकली करके देख लेते हैं। ओके, तो देखो, तो यहां पर मैं S T S I D E open कर लेता हूं। ओके, अब यहां पर S T S I D E क्या होता है, हम लोग उसको डाउनलोड एंड इंस्टॉल कैसे करते हैं, Spring Boot का फर्स्ट प्रोजेक्ट हम लोग किस टाइप से क्रिएट कर सकते हैं, तो इस टाइप के बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैं आप लोगों को आगे के tutorials के अंदर एक्सप्लेन करने वाला हूं। ओके, बट आज का जो हमारा मेन फोकस है वो रहेगा Spring Boot Starters पर। तो जल्दी से मैं यहाँ पर एक न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट कर देता हूँ। फाइल पर जाकर न्यू स्प्रिंग स्टार्टर प्रोजेक्ट हम लोग क्रिएट कर देते हैं और उसकी डिटेल्स प्रोवाइड कर देते हैं। तो डिटेल्स मैंने प्रोवाइड कर दी है। नेक्स्ट पर अब आप क्लिक कर दो तो ये देखो हमारे पास यहाँ पर एक विंडो ओपन हो जाएगी जिसके अंदर बहुत सारे स्टार्टर्स आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएंगे। हाँ जी, अगर आप लोग यहाँ पर चेक करते हो, ये देखो जैसे ऑल के अंदर जितने भी पार्ट हैं वो सब कुछ आ जाएगा। डेवलपर टूल्स के अंदर हमारे पास कुछ डिपेंडेंसीज आ जाएंगी, गूगल क्लाउड आईओ मैसेजिंग, ये देखो नो सीक्वल से रिलेटेड जितनी भी डिपेंडेंसीज हैं या फिर स्टार्टर्स हैं वो आ जाएंगे। देन हम लोगों के पास सिक्योरिटी पार्ट आ जाएगा, एसक्यूएल से रिलेटेड पार्ट आ जाएगा। ये देखो जैसे स्प्रिंग डेटा जेपीए, देन हमारे पास यहाँ पर माई सीक्वल ड्राइवर। तो जितने भी इंपॉर्टेंट स्टार्टर्स हैं या फिर डिपेंडेंसीज हैं वो सब कुछ आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएगी। पॉइंट क्लियर है जी सबको? तो ये देखो यहाँ पर आप लोगों को वेब से रिलेटेड पार्ट भी मिल जाएगा। ओके, तो आप लोगों को स्टार्टर्स जो है वो यहीं पर ही मिल जाएंगे। आप लोगों को मैनुअली मतलब ब्राउजर पर जाकर आप लोगों को स्टार्टर सेलेक्ट करने की नीड नहीं है। ओके, तो अब मैं यहाँ पर क्या काम करता हूँ, कोई भी एक स्टार्टर प्रोवाइड कर देता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पर चूज कर दिया डेटा स्प्रिंग वेब, तो ये देखो हमारे पास वेब वाला स्टार्टर आ जाएगा। मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर दिया। आप एच ओवर करोगे तो यहाँ पर आप लोगों को उसकी डिटेल्स भी मिल जाएगी। ओके, तो मैंने यहाँ पर सिंपली स्प्रिंग वेब जो स्टार्टर है वो चीज सेलेक्ट कर दिया एंड then मैंने फिनिश कर दिया। ठीक है, तो हमारे पास एक न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट हो जाएगा। ओके, ठीक है। अब यहां पर अगर आप लोग देखोगे तो pom.xml फाइल आप लोग ओपन करो और यहां पर शिफ्ट कंट्रोल एफ एक बार आप प्रेस कर दो ताकि ये प्रॉपरली अलाइन हो जाए। और यहां पर अगर आप लोग देखोगे तो हमारे पास डिपेंडेंसीज के अंदर हमारे पास कुछ डिपेंडेंसीज, कुछ स्टार्टर्स जो हैं वो यहां पर आ रहे हैं। पॉइंट क्लियर है चीज सबको? तो ये चीज इंपॉर्टेंट है। हाँ जी, ये देखो हमारे पास डिपेंडेंसीज टैग के अंदर हमारे पास टू टाइप के डिपेंडेंसीज हैं। ओके, डिपेंडेंसीज बोल दो या फिर आप चाहो तो इनको स्टार्टर भी बोल सकते हो, ये तो प्रॉपर Dependency है। उसके अंदर हम लोगों ने यहाँ पर प्रोवाइड किया हुआ है that is spring boot starter web, और एक और हम लोगों ने प्रोवाइड किया हुआ है that is spring boot starter test. देखो Spring Boot Starter टेस्ट तो आप लोगों को हर बार मिलेगा ही मिलेगा, बट जो ये वाला पार्ट है that is spring boot starter web, ये वाला पार्ट ऑटोमेटिकली आ गया क्योंकि जब मैं प्रोजेक्ट क्रिएट कर रहा था वहीं पर ही मैंने इसको बता दिया था कि आपको Spring Boot Starter वेब जो है वो चीज सेलेक्ट करना है। क्लियर है चीज? तो जब भी हम लोग प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं तो हम लोग स्टार्टर्स को पहले से ही चूज कर लेते हैं। ओके, बट अगर आप लोग बाई चांस बाद में ऐड करना चाहते हो तो आप लोग सर्च यहां पर कर सकते हो। जैसे यहां पर अगर आप लोग सर्च कर सकते हो जैसे spring boot starter data JPA. Okay, यहां पर आप लोगों को मेवन, मेवन भी लिख दो तो ये देखो यहां पर आप लोगों को मेवन रिपोजिटरी के अंदर spring boot starter data JPA वाली Dependency मिल जाएगी। आप उसको कॉपी करो, यहां पर जाकर आप उसको पेस्ट कर दो। शिफ्ट कंट्रोल एफ में प्रोवाइड कर देता हूं और कमेंट को मैं रिमूव कर देता हूं। ओके, तो अगर आप लोग यहां पर देखोगे वर्जन, वर्जन के लिए बोल रहे हैं कि डुप्लीकेट मैनेज्ड वर्जन। एक काम करते हैं हम लोग वर्जन को रिमूव कर देते हैं क्योंकि इंटरनली ये खुद से ही मैनेज कर लेगा। ओके, देन आप कंट्रोल एस कर दो, सेव कर दो, हमारे पास spring boot starter data JPA से रिलेटेड भी डिपेंडेंसीज ऐड हो जाएंगी। तो अगर आप लोग नोटिस करोगे तो ये वाला जो पार्ट है that is spring boot starter data JPA, ये भी जब आप लोग न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट करते हो उसी टाइम पर आप लोगों को मिल जाएगी। हाँ जी, ये वाला स्टार्टर भी आप लोगों को उसी टाइम पर मिल जाएगा, आप लोग वहीं पर ही सेलेक्ट कर सकते हो। क्योंकि जब भी हम लोग प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं तो हम लोगों को पता होता है कि कौन-कौन से स्टार्टर्स यूज होने वाले हैं, तो मैं डायरेक्टली उनको पहले से ही सेलेक्ट करके रखता हूं ताकि मेरा जो मैनुअल काम है, मतलब यहां पर ब्राउजर ओपन करके Dependency सर्च करके प्रोवाइड करना, वो चीज करने की नीड नहीं है।
ओके, और अब मैं यहाँ पर एक चीज़ और चेक करता हूँ कि जो मेरे पास जैसे Spring Boot Starter web है तो वेब से रिलेटेड जितनी भी डिपेंडेंसीज हैं वो आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएगी। कौन कौन सी डिपेंडेंसीज हैं ये देखो, जैसे Spring Web, Spring Web MVC, Tomcat embedded core, ये देखो टॉमकैट से रिलेटेड जो जार फाइल्स हैं वो भी आप लोगों को मिल जाएगी। ओके, स्प्रिंग वेब वाली Dependency मिल जाएगी। देन यहाँ पर अगर आप लोग जाओगे ऊपर तो ये देखो आप लोगों को जैक्सन वाली डिपेंडेंसीज भी यहां पर मिल जाएगी। ओके, तो इस टाइप से वेब से रिलेटेड जितनी भी जार फाइल्स हैं वो ऑटोमेटिकली यहां पर ऐड कर देगा। क्लियर है चीज? बट अगर आप लोग ये भी पार्ट चेक करना चाहते हो कि सर वेब जो है Spring Boot Starter web के अंदर कौन कौन सी जार फाइल्स ऐड हुई हैं, तो आप लोग वो भी चीज चेक कर सकते हो। यहाँ पर सबसे नीचे आप लोगों को ऑप्शंस मिल जाएंगे, ये देखो, जिसके अंदर आप लोगों को मिल जाएगा that is dependency hierarchy. Okay, तो मैं सिंपली इस पर क्लिक कर देता हूं। तो ये देखो हमारे पास यहाँ पर तीन डिपेंडेंसीज है या फिर तीन स्टार्टर्स है, तीन स्टार्टर्स हैं जो हम लोगों ने प्रोवाइड किए हैं। ओके, और अब अगर मैं यहाँ पर चेक करता हूँ Spring Boot Starter web, आप इसको एक्सपेंड कर दो तो ये देखो ये यहाँ पर बोल रहा है कि हमारे पास एक ऐड हुआ है that is Spring Boot Starter, जो कि इसी के अंदर ही है। ओके, देन यहाँ पर आप इनको ये देखो ये प्रॉपर हमारे पास हायरार्की है। ये देखो हाँ जी, Spring Boot Starter, Spring Boot Starter JSON, Spring Boot Starter Tomcat, Spring Web, Spring Web MVC. तो ये हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट जार फाइल्स थी जो ऐड हो गई, और फर्दर इनके अंदर भी हमारे पास बहुत सारे जार फाइल्स हैं जो उसने प्रोवाइड किए हैं। ये देखो, ये देखो हमारे पास बहुत सारा पार्ट आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएगा। क्लियर है चीज? तो अगर आप लोग प्रॉपर ये भी पार्ट चेक करना चाहते हो कि एक ही स्टार्टर से कितने सारे, कितनी सारी या फिर कौन-कौन सी जार फाइल्स ऐड हुई हैं, तो वो भी पार्ट आप लोग कितना इजीली यहां से चेक कर सकते हो। देखो क्लियर है चीज सबको? तो देख रहे हो ये चीज Spring Boot Starter जो है वो कितना ज्यादा अच्छा है, कितना ज्यादा अच्छा है कि आप लोगों को इतनी सारी जार फाइल्स मैनुअली ऐड करने की नीड नहीं हुई, उसने ऑटोमेटिकली प्रोवाइड कर दिया। देन वर्जन, ये देखो वो खुद से ही वर्जन यहां पर प्रोवाइड कर रहा है। ये देखो Spring Boot Starter web के अंदर वो प्रोवाइड कर रहा है कि Spring Boot Starter 3.3.0। देन यहां पर वो बोल रहा है स्प्रिंग वेब उसने यूज किया है that is 6.1.8, Tomcat 3.3.0, तो अगेन वो यहाँ पर वर्जन कंपेटिबिलिटी खुद से ही मैनेज करता है, हम लोगों को मैनेज करने की नीड नहीं है। जैसे आप लोग यहाँ पर भी देख सकते हो कि ये हमारे पास 3.3.0 है, बट यहाँ पर हाइबरनेट कोर जो इस वर्जन के साथ कंपेटेबल है वो यहाँ पर कौन से वर्जन के साथ कंपेटेबल है, Hibernate core, that is 6.5.2, Spring Aspect 6.1.8। तो वर्जन कंपेटिबिलिटी ये खुद से ही मैनेज कर लेगा। तो देख रहे हो अगेन कितना ज्यादा अच्छा है Spring Boot Starters. Spring Boot Starters जैसे ही हम लोग ऐड करते हैं, हम लोग Spring Boot Starters को ऐड करते हैं, कहां पर ऐड करते हैं हम लोग, डिपेंडेंसीज टैग का हम लोग यूज करेंगे pom.xml फाइल के अंदर, ध्यान रखना। ओके, देन इसके अंदर फर्दर हम लोग Dependency टैग का यूज कर देंगे और उसके अंदर हम लोग यहां पर हमारा जो स्टार्टर है वो चीज प्रोवाइड कर देंगे। पॉइंट क्लियर है जी सबको? ओके, तो ये चीज प्रॉपर आप लोगों को ध्यान रखना है कि Spring Boot Starter जो है वो हमारा डेवलपमेंट टाइम बहुत ज्यादा इंक्रीज कर देता है। हम लोग बहुत ही अच्छे तरीके से एप्लीकेशंस को डेवलप कर सकते हैं, फास्टली हम लोग डेवलप कर सकते हैं, क्योंकि Spring Boot Starters जो है वो ऑटोमेटिकली जितनी भी रिक्वायर्ड जार फाइल्स हैं उनसे रिलेटेड कॉन्फ़िगरेशंस हैं वो ऑटोमेटिकली प्रोवाइड कर देता है। ओके, तो ये थे हमारे पास Spring Boot Starters वाला टैब जो आप लोगों को ध्यान रखना है। और ये वाला जो टैब है ये हमेशा ओपन होगा जब भी हम लोग न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट करेंगे, उसी टाइम पर ये यहाँ पर टैब जो है ये चीज डिस्प्ले करवा देगा। ओके, तो Spring Boot Starter क्या होता है ये चीजें मैंने आप लोगों को प्रैक्टिकली यहां पर बता दिया है। ओके, सो आई होप आप लोगों को Spring Boot Starter तो पता चल गया कि हम लोग किस टाइप से प्रोवाइड करते हैं। ओके, देन हम लोग इसके यूज पर आ जाते हैं कि यूज क्या होता है। ओके, फर्स्ट यूज हमारे पास क्या है, हाँ जी, दैट इज सिंप्लीफाइज कॉन्फ़िगरेशन। तो ध्यान रखना जैसे ही हम लोग Spring Boot Starter प्रोवाइड करते हैं, Spring Boot को वहीं से ही पता चल जाता है कि कौन कौन सी कॉन्फ़िगरेशंस उसको खुद से प्रोवाइड करनी है। वो कॉन्फ़िगरेशन जो हम लोग मैनुअली प्रोवाइड करते थे स्प्रिंग एप्लीकेशन के अंदर, Spring Boot के अंदर वो कॉन्फ़िगरेशंस ऑटोमेटिकली प्रोवाइड हो जाती हैं। किसकी वजह से? Because of Spring Boot Starter. तो फर्स्ट यूज हमारे पास क्या है, that is simplifies the configuration. Okay, then second use हमारे पास क्या है, दैट इज बूस्ट प्रोडक्टिविटी। देखो होता क्या है कि जैसे ही हम लोग Spring Boot Starters प्रोवाइड करते हैं, Spring Boot से रिलेटेड जितनी भी कॉन्फ़िगरेशंस है वो ऑटोमेटिकली प्रोवाइड होगी, जितने भी डिफॉल्ट कॉन्फ़िगरेशंस है या फिर डिफॉल्ट सेटअप्स हैं वो भी ऑटोमेटिकली सेट हो जाते हैं, या फिर जितनी भी जार फाइल्स हम लोगों को मैनुअली प्रोवाइड करनी पड़ती थी वो भी ऑटोमेटिकली हो जाता है। तो इससे क्या रहेगा, डेवलपर्स की हेडेक नहीं है, वो डायरेक्टली बैकएंड पार्ट पर फोकस कर सकते हैं, उनको सिर्फ बैकएंड कोडिंग से मतलब है। ये जो फालतू के काम थे जो हम लोगों को स्प्रिंग एप्लीकेशन के अंदर खुद से करने होते थे वो Spring Boot Starters खुद से ही संभाल लेते हैं, जिसकी वजह से हमारी प्रोडक्टिविटी इंप्रूव हो जाती है। ओके, देन हमारे पास थर्ड यूज आ जाता है that is simplifies configuration. तो इसका मतलब क्या है कि देखो, आप लोगों ने अगर स्प्रिंग एप्लीकेशन डेवलप की हो और उसके अंदर बहुत सारी जार फाइल्स ऐड की हो, तो उसके इसमें आप लोगों को एक कंफ्यूजन जरूर आई होगी कि एक जार फाइल जिसका कुछ वर्जन है वो कौन सी दूसरी जार फाइल के साथ कंपेटेबल है जिसका कुछ और वर्जन है। तो वो जो वर्जन कंपेटेबिलिटी है वो बहुत कंफ्यूजन क्रिएट करती है, जबकि Spring Boot के अंदर ऐसा नहीं है। क्यों? क्योंकि Spring Boot Starters ये खुद से ही मैनेज कर लेता है, वर्जन कंपेटेबिलिटी वो खुद से ही मैनेज कर लेता है। हम लोगों को नीड नहीं होती है इसके अंदर वर्जन ध्यान रखने की कि कौन से जार फाइल का वर्जन वो किसी और के साथ, कौन से वर्जन के साथ कंपेटेबल है। क्लियर है चीज? तो ये भी इंटरनली वो खुद से ही मैनेज कर लेता है। ओके, तो ये हमारे पास इंपॉर्टेंट यूज है Spring Boot Starters के। हालांकि और भी यूजेज हमारे पास इसके अंदर आ जाते हैं। ओके, बट ये इंपॉर्टेंट यूजेज हैं जो आप लोगों को ध्यान रखने हैं। ओके, देन हमारे पास आ जाता है कि कौन-कौन से Spring Boot Starters हैं जो आप लोगों को एज ए फ्रेशर लेवल पर पता होने चाहिए। ओके, तो यहां देखो, फर्स्ट हमारे पास आ जाता है that is Spring Boot starter. Spring Boot starter जो कि एक बेसिक स्टार्टर होता है, इसके अंदर आप लोगों को ऑटो कॉन्फ़िगरेशन मिल जाएगी। ओके, इसके अंदर लॉगिंग वाला पार्ट मिल जाएगा, YAML प्रोसेसिंग मिल जाएगा। तो ये सबसे बेसिक कॉन्फ़िगरेशन है। अगर आप लोग सबसे सिंपल प्रोजेक्ट क्रिएट कर रहे हो या फिर कोर एप्लीकेशन Spring Boot की क्रिएट कर रहे हो तो उस केस में आप लोगों को सिर्फ एक ये वाली Dependency ऐड करनी है और ये वाले फीचर्स आप लोगों को मिल जाएंगे। सेकंड हमारे पास पार्ट आता है that is Spring Boot starter web. Web वाले पार्ट के अंदर देखो ये क्या क्या चीज खुद से प्रोवाइड कर देगा, that is to build web applications. Web application develop करने के लिए जितने भी फीचर्स हैं इंक्लूडिंग स्प्रिंग एमवीसी, एमवीसी वाला फीचर हो गया, रेस्टफुल सर्विसेज हो गया, एम्बेडेड सर्वर्स हो गए, एम्बेडेड सर्वर्स जैसे टॉमकैट हो गया, अंडरटो हो गया, तो ये वाले सर्वर वो ऑटोमेटिकली प्रोवाइड कर देता है। ओके, और भी बहुत सारे फीचर्स हैं जैसे लॉगिंग, वैलिडेशंस, तो ये वाले फीचर्स भी सिर्फ एक ये वाली Dependency प्रोवाइड कर देता है। ओके, देन थर्ड हमारे पास आता है that is Spring Boot starter data JPA. अगर आप लोग ये वाली Dependency ऐड करते हो तो उस केस में आप लोगों को क्या क्या मिल जाएगा, हाँ जी, that is Spring data JPA, then Hibernate, then database connection pooling. तो ये वाले फीचर आप लोगों को मिल जाएंगे जैसे ही आप लोग Spring Boot Starter data JPA को ऐड करते हो। ओके, देन हमारे पास है data Spring Boot Starter security. Again ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टार्टर है जो ज्यादातर आप लोग प्रोजेक्ट्स के अंदर यूज करते हो। ओके, ठीक है, देन इसके बाद हमारे पास और भी स्टार्टर्स हैं, that is Spring Boot Starter Thymeleaf. हाँ जी, ये भी अगेन इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो Spring Boot है वो जेएसपी को सपोर्ट नहीं करता, वो बाय डिफॉल्ट सपोर्ट करता है थाइमलीफ को, तो उसके लिए भी इन्होंने यहां पर एक Dependency प्रोवाइड की हुई है। ओके, देन हमारे पास एक और Dependency है that is Spring Boot Starter test, जो बेसिकली कुछ लाइब्रेरीज, टेस्टिंग लाइब्रेरीज ऐड करवा देता है, जैसे जे यूनिट, हैमक्रेस्ट, देन मोकिटो। तो ये सारी चीजें, ये सारी लाइब्रेरीज वो खुद से ही प्रोवाइड कर देता है। ओके, देन हमारे पास आता है that is Spring Boot Starter actuators, जो हमारी एप्लीकेशन की हेल्थ को मॉनिटर करता है। हाँ जी, help to monitor and manage your application including health check and metrics. Clear है चीज? तो ये भी अगेन इंपॉर्टेंट स्टार्टर है जो हम लोग नॉर्मली प्रोजेक्ट के अंदर ऐड करते हैं। ओके, देन हमारे पास एक पार्ट आता है that is Spring Boot Starter AOP. Again ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वाला स्टार्टर भी हम लोग ज्यादातर प्रोजेक्ट्स के अंदर यूज करते हैं। ओके, तो हमारे पास ये कुछ स्टार्टर्स हैं। हाँ जी, ये देखो, ये हमारे पास चार इंपॉर्टेंट स्टार्टर्स आ गए और अगेन ये कुछ हमारे पास इंपॉर्टेंट स्टार्टर्स आ गए। ये स्टार्टर्स आप लोगों को पता होने चाहिए क्योंकि इंटरव्यू में भी ये सारे के सारे स्टार्टर्स पूछे जाते हैं। ओके, सो आई होप आप लोगों को पता चल गया होगा कि Spring Boot Starters क्या होते हैं, उनका यूज क्या होता है, कौन-कौन से स्टार्टर्स हैं जो इंपॉर्टेंट है जो आप लोगों को पता होने चाहिए। इनकेस अगर आप लोगों को कोई डाउट आता है स्टार्टर से रिलेटेड तो आप लोग कमेंट्स के अंदर पूछ सकते हो। Okay, thank you.